दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि Jamin Ka Paper kaise निकालें। मतलब कोई भी प्रॉपर्टी का या ज़मीन का पेपर आपके पास नहीं है, चाहे किसी भी परिस्थिति में नहीं है, जैसे जल गया है, खो गया है, चोरी हो गया है, चाचा भाई पटेदार रिश्तेदार रखे हुआ है लेकिन दे नहीं रहा है, या फिर कोई पेपर है ही नहीं, मतलब कहीं गुम हो गया है बहुत पहले से, या फिर दादा परदादा के पास भी नहीं है, तो उस ज़मीन का प्रॉपर्टी का पेपर निकाले कैसे? आपको पता है कि मेरे नाम से ज़मीन है, मेरे पिताजी के नाम से ज़मीन है, मेरे दादा के नाम से ज़मीन है, या फिर मेरे परदादा के नाम से ज़मीन है, किसी के नाम से ज़मीन है, प्रॉपर्टी है, लेकिन उसका पेपर आपके पास है नहीं। पटीदार रख लिया है, रिश्तेदार रख लिया है, भाई नहीं दे रहा है, या फिर चोरी हो गया है, गुम हो गया है, आपदा में बह गया है, नष्ट हो गया है, खो गया है, किसी भी प्रकार से कुछ भी मामला रहा हो, इससे मतलब नहीं है, लेकिन आपको पेपर तो चाहिए, कभी ज़रूरत पड़ जाता है। आपको पता है कि वो ज़मीन मेरी है लेकिन पेपर आपके पास नहीं है, तो पेपर आप निकालेंगे कैसे? या फिर आपके पास उसका नंबर भी नहीं है, फिर भी कैसे निकालेंगे? खाता नंबर भी नहीं है, खसरा नंबर भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन पता है कि ज़मीन मेरी है और पेपर नहीं है, तो पेपर निकालेंगे कैसे? सारा जानकारी बहुत ही कम समय में विस्तार से दूंगा। हालांकि इस पर मैं एक वीडियो बना चुका हूं इससे पहले, लेकिन बहुत लोगों का क्वेश्चन आया है, बहुत लोगों का सवाल आया है कि थोड़ा विस्तार से बताइए, बहुत ही आसान भाषा में बताइए, ताकि हम लोगों को समझ में आए और आसानी से कोई भी बंदा निकाल सके। तो मैं ये दोबारा वीडियो रिपीट बना रहा हूँ। काफ़ी दिन पहले मैं बना चुका हूँ इस पर, लेकिन दोबारा बना रहा हूँ। अब हर लोगों को समझ में आएगा ये बात, इतनी आसानी से बताऊंगा, इतनी आसान भाषा में बताऊंगा। इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा कि पूरा वीडियो देखना है आपको। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरा देखें, वरना आपको फिर समझ में नहीं आएगा, आप फिर सवाल पूछेंगे। आप पूरा वीडियो देखिए और वीडियो को पूरा देखने से पहले लाइक जरूर कर दीजिए। वीडियो के नीचे आपको लाइक बटन दिख रहा होगा, आपसे रिक्वेस्ट है कि उसको लाइक जरूर कर दीजिए। इससे आपका कुछ जाएगा नहीं, लेकिन मेरा हौसला बढ़ेगा। और इस और इसी तरह नई नई टॉपिक पर वीडियो आपको देता रहूंगा, नई नई टॉपिक पर वीडियो बनाता रहूंगा, नई नई जानकारी आपको देता रहूंगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो आते हैं अपने टॉपिक पर कि Jamin Ka Paper kaise निकाले, मैं आपको बता रहा था। तो पहले मैं आपको बता दूं कि कोई भी ज़मीन का पेपर, जैसे अगर आपके पास रजिस्टर्ड डीड था, मतलब कि केवाला था, बैनामा था, या फिर रजिस्ट्री का पेपर था, या फिर खतियान, जो बाप दादा परदादा के नाम से खतियान है, तो उसके बारे में बताऊंगा। पहले बताता हूँ कि रजिस्टर्ड डीड, बैनामा या केवाला आपके पास था, वो खो गया है, नष्ट हो गया है, जल गया है, या फिर भाई आपका दे नहीं रहा है, चाचा आपको दे नहीं रहा है, पटीदार आपको दे नहीं रहा है, तो आपको करना कुछ नहीं है। उसका अगर खाता नंबर, खेसरा नंबर आपके पास है, मतलब कि उस प्रॉपर्टी का नंबर आपके पास है, तो आपको सीधा सा रजिस्ट्री ऑफिस में जाना है। आपके जिला में एक रजिस्ट्री ऑफिस होगा। रजिस्ट्री ऑफिस जानते होंगे, रजिस्ट्री ऑफिस हम उसे बोलते हैं जहाँ पे ज़मीन की रजिस्ट्री होती है, मतलब ज़मीन की जहाँ पर रजिस्ट्री होती है उसे हम रजिस्ट्री ऑफिस बोलते हैं, या फिर निबंधन कार्यालय बोलते हैं। तो वहाँ पे आपको जाना है। वहाँ पे जाएंगे आप, खाता नंबर, खेसरा नंबर आप उपलब्ध कराएंगे। वहाँ पे कुछ शुल्क लगेगा, छोटा सा शुल्क लगता है, कम से कम शुल्क लगता है, मतलब कि वही पाँच से सात सौ रुपये आपको लगेगा। कहीं कहीं थोड़ा उन्नीस बीस हो सकता है, कहीं हज़ार भी हो सकता है, कहीं चार सौ भी हो सकता है, कहीं सात सौ भी हो सकता है, आठ सौ भी हो सकता है, लेकिन लगभग इसी के आसपास आपको खर्च लगेगा। और वो केवाला, वो बैनामा, वो रजिस्टर्ड डीड आपको निकल जाएगा। वो शुल्क देंगे आप, खाता नंबर खेसरा नंबर बताएंगे, एक आवेदन छोटा सा देंगे आप वहाँ पे। कहीं कहीं आवेदन देने की भी जरूरत नहीं पड़ती है, चालान छोटा सा कटाना पड़ता है रजिस्ट्री ऑफिस में, और आपको निकाल के उस खाते नंबर खेसरे नंबर का registered deed certified copy certified copy आपको मिलेगा, जो हर जगह काम आएगा, उसकी मान्यता है, हर जगह आपको काम आएगा और आसानी से निकाल सकते हैं, जिसको हम केवाला का नकल कहते हैं, रजिस्ट्री का नकल कहते हैं, रजिस्टर्ड डीड का नकल कहते हैं। तो वो आपके पास हो जाएगा और उसी से सारा काम आपको हो जाएगा, एक प्रूफ हो जाएगा, कोई भी काम उसके द्वारा करा सकते हैं। आगे मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जिसको खतियान निकालना है, जिसको खतियान निकालना है, जैसे पूर्वजों का है, दादा का, परदादा का, किसी के नाम से प्रॉपर्टी है, लेकिन उसका नंबर भी मालूम नहीं है, मतलब कि ज़मीन का नंबर नहीं मालूम है, खाता नंबर खसरा नंबर कुछ भी मालूम नहीं है, लेकिन हमें निकालना है, पता है कि मेरा ज़मीन है। या फिर आपके पास केवाला ही है जो मैंने आपको बताया निकालने के लिए, उसमें भी अगर नंबर नहीं मालूम है तो ये भी बताने जा रहा हूँ पहले नंबर कैसे निकालेंगे। वो नंबर निकालने का तरीका बता दे रहा हूँ। जब खाता नंबर खसरा नंबर आपको मिल जाएगा तब खतियान भी निकाल सकते हैं, केवाला भी निकाल सकते हैं। तो आपको करना क्या है, तो आपको खाता नंबर खेसरा नंबर अगर नहीं है आपके पास, तो उसको निकालने के लिए आपको क्या करना है कि आपके इलाके में आपके इलाके में जो अमीन है, अमीन जानते होगा, जो ज़मीन का मापी करता है, अमीन जिसे बोलते हैं, ज़मीन का वो मापी करता है, या फिर अलग अलग कुछ कुछ बोला जाता होगा, बहुत सारे जगह पर उसे लेखापाल भी बोलते हैं। तो वो लेखापाल होता है, ये लेखापाल जो मैं लिख रहा हूँ, ये लेखापाल, ये लेखापाल होते हैं या फिर अमीन होते हैं। तो लेखापाल हो या अमीन हो, जो ज़मीन का मापी करता है आपके इलाके में, उससे संपर्क करना है आपको। उससे जब आप मिलेंगे उन्हें बताना है कि यहाँ पे ज़मीन है मेरी, जहाँ पे हो जाकर आप बता भी सकते हैं साइट पर, या फिर वहाँ अगर नहीं जा पा रहे हैं ज़मीन पर तो उसको लोकेशन भी आप बताएंगे तो वो समझ जाएगा। या फिर उसके पास नक्शा होता है, उसके पास नक्शा होता है, उसको एग्जैक्ट लोकेशन बताएंगे ना तो वो आपको देख लेगा अपने नक्शा में, और वहाँ से आपको खेसरा नंबर दे देगा, आपको खेसरा नंबर दे देगा और ज़मीन का रकबा दे देगा। रकबा समझ रहे होंगे कि कितना ज़मीन है इस नंबर का और ये नंबर है। वो खेसरा नंबर जब आपको मिल जाएगा ना, तो खेसरा नंबर से ही खाता नंबर आपको आसानी से मिल जाएगा। खाता नंबर आप कहीं से भी निकाल सकते हैं, या तो राजस्व कर्मचारी के पास जाके उस खेसरा नंबर से खाता नंबर पूछ सकते हैं, या फिर ऑनलाइन भी आप खेसरा नंबर से खाता नंबर निकाल सकते हैं। रकबा तो आ ही जाएगा आपको, सिर्फ आपको खेसरा नंबर मिल जाता है तो बहुत सारी चीज़ आपको आसान हो जाएगा, आराम से उस ज़मीन का नंबर मिल जाएगा। तो वो खाता नंबर खेसरा नंबर आप लेकर जाएंगे रजिस्ट्री ऑफिस में, तो वहाँ से आप केवाला बैनामा रजिस्टर्ड डीड निकाल सकते हैं।
या फिर खाता नंबर खेसरा नंबर जब आपको मिल गया तो फिर आपको खतियान भी निकालना आसान हो जाएगा। खतियान का मतलब जरूरी नहीं कि सर्वे का, सर्वे से पहले वाला, फिर जो आज़ादी से पहले भी सर्वे हुआ है उसका भी निकालना चाहेंगे आप, नया खाता खेसरा नंबर से पुराना खाता खेसरा नंबर निकल जाएगा। तो कभी भी का खतियान आप निकालना चाहेंगे, जब का चाहे तो आराम से आपको खतियान निकाल सकते हैं। वो भी आपको रजिस्ट्री ऑफिस में ही एक काउंटर होता है जहाँ से पुराना खतियान निकाला जाता है, तो वहाँ पे अप्लाई करेंगे आप, या फिर वहाँ पे जाएंगे, खाता नंबर खेसरा नंबर उसको देंगे, वहाँ पर भी छोटा सा चार्ज लगता है, कुछ शुल्क लगता है, वहाँ भी आप रसीद कटाएंगे, जिसको चिरकुट बोलते हैं, चालान बोलते हैं, सब जगह अलग अलग बोलते हैं, तो आप कटाएंगे। वहाँ पे दो तीन दिन का आपको समय मिलेगा और आपको सर्टिफाइड करके, सर्टिफाइड करके मतलब समझ रहे हैं कि सिग्नेचर मुहर के साथ में आपको दिया जाएगा, जो लगेगा कि ओरिजिनल कॉपी है, कॉपी है, इस तरह से आपको दे दिया जाएगा। वो आपको हर जगह काम आएगा। हर जगह का मतलब समझ रहे हैं आप, हर जगह का मतलब आप सोचेंगे कहाँ काम आएगा। तो जैसे कि कोई ज़मीन है, कोई कब्जा किए हुए है आपको दस साल से पाँच साल से, और आपको उस ज़मीन का पेपर नहीं है, लेकिन उस पेपर को आप निकाल लेते हैं तो सर्टिफाइड कॉपी मिलता है, तो सर्टिफाइड कॉपी से आप केस फाइल भी कर सकते हैं। कोर्ट में जो केस फाइल करेंगे तो आप आपको सर्टिफाइड कॉपी वहाँ से खोजा जाएगा। वहाँ बोलेगा कि आपको सर्टिफाइड कॉपी पहले निकालना होगा, क्योंकि जो वो नकल होता है वो खतियान का या फिर ओरिजिनल डीड जो होता है, रजिस्ट्री का होता है, केवाला का होता है, उसका वो नकल होता है, तो उससे आप केस फाइल कर सकते हैं और उसके लिए लड़ सकते हैं। ऐसे नहीं, अब बहुत लोग ये भी सवाल किए, बहुत लोगों का सवाल है कि क्या ऑनलाइन निकाल सकते हैं, या फिर ऑनलाइन भी निकलता है ये चीज़, खाता नंबर खेसरा नंबर से ऑनलाइन निकल जाएगा, या फिर खाली खेसरा नंबर से भी निकल जाएगा। अमीन साहब खेसरा नंबर ले लेंगे तो खेसरा नंबर से भी निकल जाएगा। लेकिन ऑनलाइन की बता रहा हूँ कि ऑनलाइन जो कॉपी मिलेगा वो सिर्फ देखने के लिए होता है, वो सिर्फ आपको दिखाएगा कि फलाने जगह पर आपका इतना ज़मीन है और ये इस नाम से है, जिसके नाम से वो खतियान रहेगा वो बता देगा, मतलब जिसके नाम से सर्वे हुआ रहेगा वो निकल जाएगा खतियान। लेकिन आप चाहेंगे कि उस पेपर से हम फाइट करें, किसी पर केस कर दें या फिर कहीं कंप्लेन करें, तो उसका वैल्यू नहीं है। ऑनलाइन पेपर का कंप्लेन में वैल्यू नहीं है, केस करने के लिए वैल्यू नहीं है, उसके लिए आपको सर्टिफाइड कॉपी निकालना पड़ेगा। वो सिर्फ संतुष्टि के लिए होता है, एक जानकारी के लिए होता है, नॉलेज के लिए होता है, सिर्फ देखने के लिए होता है। ऑनलाइन कोई भी चीज़ देखने के लिए होता है, लेकिन उस पेपर को जब तक सर्टिफाइड नहीं कराएंगे, रजिस्ट्री ऑफिस से सिग्नेचर मुहर करके आपको नहीं मिलेगा, तब तक ओरिजिनल नहीं माना जाता है, उसे उसे सर्टिफाइड नहीं माना जाता है, उसका वैल्यू नहीं होता है। तो मैंने बिल्कुल ही आसान शब्दों में आपको ये बता दिया कि कोई भी मतलब जो पेपर है आपका ज़मीन का, किसी भी प्रकार का पेपर रहा हो, जल गया है, खो गया है, चोरी हो गया है, चाचा भाई पट्टीदार रिश्तेदार नहीं दे रहा है या पेपर नहीं है, तो आप उसे आसानी से निकाल सकते हैं। क्योंकि आप देखते होंगे बहुत सारे ऐसे मामले हैं जिसमें भाई के पास पेपर होता है, चाचा के पास पेपर होता है, पट्टीदार के पास पेपर होता है, लेकिन वो देते नहीं है, वो पेपर देते नहीं है। इस वजह से आपका बंटवारा भी अटका हुआ रहता है, बंटवारा नहीं हो पाता है प्रॉपर्टी का, या फिर किसी और के कब्जे में रहता है, आप फाइट नहीं कर पाते हैं, तो उसके लिए पेपर की आवश्यकता होती है। तो इसके लिए आपको ये जैसे जैसे मैंने आपको बताया, जैसे जैसे जिस तरीके से मैंने आपको बताया उस तरीके से आप आसानी से निकाल सकते हैं, बिल्कुल ही आसानी से निकाल सकते हैं। और कोई सवाल प्रश्न मन में होगा तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें।
अगर सवाल छोटा होगा तो मैं कमेंट बॉक्स में ही जवाब देने का प्रयास करूंगा, लेकिन कोई बड़ा सवाल होगा, बड़ा मामला होगा, गंभीर मामला होगा तो उस टॉपिक पर इसी तरीके से वीडियो जरूर बनाऊंगा। और आपसे एक और रिक्वेस्ट है कि आप सवाल जब करेंगे कमेंट बॉक्स में तो अपने स्टेट का नाम जरूर लिखें। दो चीज़ आप जरूर लिखें, अपना नाम और स्टेट का नाम। इससे क्या होता है कि मुझे जवाब देने में आसानी होती है। बहुत सारे लोगों को मैं जवाब नहीं दे पाता हूँ तो लोग बोलते हैं कि जवाब आप नहीं दे पा रहे हैं कमेंट बॉक्स में, कुछ तो बोलिए। लेकिन यहाँ वजह यही होती है कि आप स्टेट का नाम या फिर अपना नाम नहीं लिखते। ज़्यादा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं, लेकिन स्टेट का नाम, अपना नाम जरूर लिखें। इससे होता क्या है कि हर स्टेट का कभी कभी राज्य का कानून अलग होता है, राज्य विधि अलग होता है, तो उसके बारे में भी जानकारी मैं आपको दूंगा। लेकिन ये दो चीज़ आप जरूर लिखें। अगर चैनल को, मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो इसके लिए धन्यवाद देता हूँ। सामने आपको लाल दिख रहा होगा सब्सक्राइब, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो लाल में सब्सक्राइब दिख रहा होगा तो उसे दबा के सब्सक्राइब कर ले, और बगल में बेल घंटी होगा उसको भी दबा दे। लेकिन आपने सब्सक्राइब कर रखा है, वहाँ पे काला सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा है तो उसे छूने का कष्ट नहीं करे, आपने सब्सक्राइब कर रखा है, इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार का कोई अच्छा सा टॉपिक लेकर या फिर आपके सवालों का जवाब लेकर।